गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का पार्ट 46। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है easy to shape in any desired form. Easy to shape in any desired form. ऐसी कोई वस्तु जो बहुत ज़्यादा लचीली हो, जिसे हम बहुत ज़्यादा लचीला हो, कोई चीज़ फिट हो जाना कहीं भी किसी भी शेप में, हम, हम उसको कोई भी आकार, कोई भी हम शेप उसको दे सकें, उसको बोला जाता है लचीलापन हो जिसमें बहुत ज़्यादा, उसको बोला जाता है malleable. Malleable. Next, a hater of women. A hater of women, जिसे महिलाओं से, महिलाओं के प्रति जो द्वेष रखे, महिलाओं से जो घृणा करे, उसको बोला जाता है misogynist. Misogynist. Next, a large burial ground. A large burial ground, जहां पे लाशों को दबाया जाता है मरने के पश्चात, जहां पे बॉडी को दफन किया जाता है, उस जगह को बोला जाता है कब्रिस्तान, cemetery. Cemetery. Next, to supply land with water by artificial means. To supply land with water by artificial means. कृत्रिम साधनों के द्वारा सिंचाई करना, उसको बोला जाता है इरिगेट। सिंचाई करना, कृत्रिम साधन, बनावटी जो साधन होते हैं उससे खेतों की सिंचाई करने को बोला जाएगा irrigate. Next, a co-worker in an office और institution. A co-worker in an office और इंस्टीट्यूशन, किसी भी संगठन में या किसी भी कार्यालय में जो हमारे साथ काम करते हैं उनको बोला जाता है सहकर्मी, हिंदी में बोला जाता है और इंग्लिश में बोला जाएगा colleague. Colleague. Next, a man who is quite like a woman. A man who is quite like a woman, ऐसा कोई व्यक्ति जो कि महिलाओं की तरह व्यवहार करे, जिसमें महिलाओं के थोड़े से ज्यादा गुण हो, उसको बोला जाता है effeminate. Effeminate. Next, one whose motive is merely to get money. One whose motive is merely to get money. ऐसा कोई व्यक्ति जो कि केवल अपने लिए ही काम करे, जिसका मेन मोटिव जो है वो सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना हो, उसको बोला जाता है mercenary. Mercenary.
Next, the study of plant life. The study of plant life, पेड़ पौधों के बारे में अध्ययन करने को बोला जाता है बॉटनी, वनस्पति शास्त्र, botany. Next, animals that live in water. Animals that live in water, ऐसे जानवर जो कि पानी में रहते हों, जलचर जिन्हें बोलते हैं, उसको बोला जाता है एक्वेटिक, एक्वेटिक। और इस पार्ट का लास्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है instrument that magnifies objects. Instrument that magnifies objects, ऐसा कोई यंत्र, ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट जो कि चीज़ों को हमें बहुत बड़ा दिखाए, जिसको हम छोटी-छोटी चीज़ों को भी हम देख सकते हैं, जिससे हम उस यंत्र को बोला जाता है माइक्रोस्कोप, सूक्ष्मदर्शी, जिसे हम नंगी आंखों से ना देख पाएं, ऐसी चीज़ों को देखने के लिए प्रयोग में जो लाया जाता है उस यंत्र को बोले, बोला जाता है माइक्रोस्कोप। तो ये इस पार्ट का लास्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, thanks for watching.